अमीर लोग पैसा होते हुए भी चीज EMI पर क्यों खरीदते हैं? ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जो कैलकुलेशन मेरे बेटे को समझ में आई वो हर उस युवा को समझ में आनी चाहिए जो अपनी लाइफ में कुछ प्लानिंग कर रहा है। तो पहला प्रश्न अपने आप से ये पूछो कि आपकी इनकम कितनी है। दूसरा प्रश्न अपने आप से ये पूछो कि उस गाड़ी की EMI कितनी है। तीसरा प्रश्न आप अपने आप से ये पूछो, दोस्तों नमस्कार, हर व्यक्ति का एक सपना होता है कि उसके पास एक खुद की कार हो, या कई बार यह भी होता है कि मेरे पास मल्टीपल कार हो। और कार खरीदने के लिए लोग प्लानिंग करते हैं कि नया साल आएगा तब खरीदेंगे, होली होगी तब खरीदेंगे, दिवाली होगी तब खरीदेंगे, birthday होगा, एनिवर्सरी होगा, कोई भी एक लाइफ का वैल्यूएबल डे सिलेक्ट करते हैं कि भाई इस दिन हम गाड़ी खरीदेंगे। और आप लोग जानते हैं कि मैं किसी भी ऐसे विषय पर वीडियो नहीं बनाता जिसका रियल लाइफ में मैंने प्रैक्टिकल ना किया हो। तो आज एक रियल इंसिडेंट भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अभी मेरा बेटा अठारह साल का हुआ है, उसने कहा डैडी मुझे कार गिफ्ट लेनी है। मैंने कहा ठीक है, कौन सी कार लेनी है? तो मुझे लगा भाई कोई कार बताएगा अपनी चॉइस की, जिस तरह की रेंज की कार हमारे पास है। उसने कहा नहीं, मेरे को टशन एंड टोरा वाली कार लेनी है। मैंने कहा टोरा मतलब? कह रहे स्टाइल वाली कार लेनी है। मैंने कहा कौन सी कार लेनी है? बोला जी डैडी Thar लेनी है। तो मैंने कहा ठीक है Thar ले लेते हैं, बेटा पता करो कि Thar कितने की है। तो उसने सारा रिसर्च किया, सब कुछ किया और कैलकुलेशन बिठाया कि जो Thar गाड़ी है वो लेने का मन बना लिया। और अभी फ़िलहाल हम उसकी कार की डिलीवरी लेकर आए हैं। उसको बहुत अच्छा लगा कि डैडी ये तो मेरे मन की इच्छा पूरी हो गई, अब Thar से मैं कॉलेज जाऊंगा तो घूमूंगा, मौज करूंगा, फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करूंगा। लेकिन डैडी अगर ये फोर बाय फोर होती तो मज़ा कुछ और होता। मैंने कहा बेटा रियर व्हील ड्राइव भी है ना, वो फोर बाय फोर का मज़ा दे सकती है। दोनों के अमाउंट में जो डिफरेंस है उससे बहुत कम पैसे में आप फोर बाय फोर को रेंट पर लेकर ऑफ रोडिंग कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ऑफ रोडिंग आप रेगुलर करते नहीं है। एक लाख किलोमीटर में से 200 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर भी आप ऑफ रोडिंग नहीं करते। तो राइट तरीका क्या है, ऐसी कार लो जो कन्वीनियंट भी हो और उसकी माइलेज भी अच्छी हो। तो मैंने उसको सजेस्ट किया रियर व्हील ड्राइव, मतलब टू व्हील ड्राइव कार ले ले। उसने कहा हाँ ठीक है रेडी, ये बात तो मुझे समझ में आई। अब रियल लाइफ में जब हम कोई काम करते हैं ना तो हमारे पास कुछ ऑप्शंस होती हैं। तो ऐसे ही जब मुझसे बोला कि डैडी क्या कार लेने के लिए हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम सारी पेमेंट दे दें? मैंने कहा बेटा इतने पैसे हैं कि हम दस गाड़ी भी एक साथ खरीद सकते हैं, लेकिन तू बता मुझसे पूछना क्या चाहता है। बोला डैडी कार हम वन टाइम पेमेंट दे के खरीदेंगे। मैंने कहा उससे क्या होगा? कह रहा बस मैं चाहता हूं कि वन टाइम पेमेंट दे के खरीदें ताकि मैं बोलूं किसी को कि वन टाइम पेमेंट पे खरीदिए, कोई लोन पे कार नहीं है। तो आज ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जब मैं अपने बेटे के साथ बैठा और उसको कैलकुलेशन समझाई तो उसको सारी बात समझ में आई। और जिस व्यक्ति ने कैलकुलेशन समझ ली, ये सिस्टम समझ लिया, वो खुद डिसाइड कर पाएगा कि उसको वन टाइम पेमेंट देकर कार खरीदनी है या लोन लेकर कार खरीदनी है। तो इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। डिलीवरी बेटे की गाड़ी की उसको मिल चुकी है और वो पूरी फैमिली के साथ ट्रिप भी करके आया है। अब बात करते हैं कि जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे और प्लानिंग कर रहे थे तो मैंने पूछा भाई गाड़ी की वैल्यू कितनी है? उसे बताया कि डैडी मेरी जो कार आएगी ना वो पंद्रह लाख पिचासी हज़ार की है, लेकिन मेरे स्कूल के जो फ्रेंड्स हैं और कॉलेज में जो मेरे फ्रेंड्स मेरे साथ जाएंगे उनमें से कईयों के पास पहले से Thar है और उन्हें बढ़िया बढ़िया एक्सेसरी भी लगा रखी है। मैंने कहा भाई कितनी की एक्सेसरी लगेगी? भाई मैंने आज तक कोई गाड़ी खरीदी, मैंने उसमें एक्सेसरी के नाम पर एक परफ्यूम लगाया खाली, और फुट मैट डाल लिए। मैंने कहा बता बेटा, मुझे लगा अब दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार की एक्सेसरी लेगा। कर रेडी एक लाख रुपए की एक्सेसरी लगेगी। मैंने कहा भाई ठीक है, जहाँ ला दी वहाँ सवा ला दी। यूपी का डायलॉग तो आपने सुना है ना, जब वजन ला दी लिया है तो थोड़े से क्या फर्क पड़ता है। तो मैंने कहा ठीक है, कितनी की एक्सेसरी करा, एक लाख। तो मैंने कहा कार की वैल्यू कितनी हो गई, सोलह लाख पिचासी हजार। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जो कैलकुलेशन मेरे बेटे को समझ में आई वो हर उस युवा को समझ में आनी चाहिए जो अपनी लाइफ में कुछ प्लानिंग कर रहा है। अब उसने कहा कि डैडी वन टाइम देकर खरीद लेते हैं ना, तो मैंने उसको समझाया बेटा पहले एक पेपर ले, पेन ले, मेरे साथ बैठ और चीज़ों को अच्छे से समझ, और तू मुझे गाइड करियो कि इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन बेस्ट है। मैंने दोनों ऑप्शन तेरे को दे रहा हूं। मैंने कहा कि यहां पर हम कार अगर खरीदते हैं सोलह लाख पिचासी हजार रुपए की, तो हमारे पास दो ऑप्शन है। Number one, full down payment करके हमने गाड़ी खरीदी और कोई इंटरेस्ट नहीं, कोई लोन नहीं, मजे से गाड़ी चलाओ और टेंशन फ्री रहो। कह रहे डैडी इसलिए तो मैं कह रहा हूं ताकि टेंशन फ्री हो जाए। तो आपको जान के आश्चर्य होगा कि अमीर लोग पैसा होते हुए भी चीज EMI पर क्यों खरीदते हैं, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। दूसरा, दूसरा ऑप्शन हमारे पास था कि लगभग छह लाख पिचासी हजार रुपए हम डाउन पेमेंट दे दें और उसके बाद दस लाख रुपए का लोन करा लें। अब आपको लगेगा यार पैसे होंगे ही तो पैसे दो और गाड़ी लो, पैसे नहीं है तभी तो हम लोन ले रहे हैं। तो फिर ऐसा क्यों होता है कि दुनिया के अमीर लोग जो जितना ज़्यादा अमीर है उसको ऊपर उतना ज़्यादा कर्जा है, उतना ज़्यादा वो लोन लेता है, क्योंकि वो उसको गुड लोन के रूप में कंसीडर करता है। लेकिन जो लोग बैड लोन के रूप में लोन ले लेते हैं ना, वो हमेशा अपनी जिंदगी जीवन में परेशान रहते हैं। तो चलिए इसकी कैलकुलेशन को एक बार समझ लेते हैं कि अगर दोनों ऑप्शन होते, दोनों सिनेरियो होते तो क्या होता। सोलह लाख पिचासी हज़ार हमने डाउन पेमेंट दी होती तो सोलह लाख पिचासी हज़ार हमारे खत्म, और गाड़ी हमारे पास है जो कि डेप्रिशिएटिंग एसेट है। आने वाले दस साल बाद उसकी स्क्रैप वैल्यू दो से तीन लाख रुपए होगी, और ये भी नहीं पता कितनी होगी, हो सकता है इससे भी कम हो जाए और हो सकता है इससे ज़्यादा हो, डिपेंड करता है उस समय Thar की वैल्यू क्या होगी। फाइन, तो हम बात करते हैं कार हम लोन पर लें या डाउन पेमेंट पे लें। तो मैंने आपको बताया अगर डाउन पेमेंट देकर लोगे वन टाइम तो पैसा एक बार में खत्म, और अब आप उसका एंजॉय करोगे और माइंड फ्री रहोगे। फ्रेंड्स, माइंड फ्री वो व्यक्ति रह सकता है जिसको ये पता हो कि सही तरीके से काम करना कैसे है। मान लेते हैं छह लाख पिचासी हजार, सेकंड ऑप्शन की हम बात कर रहे हैं, छह लाख पिचासी हजार हमें डाउन पेमेंट दी और दस लाख रुपए का बैंक से लोन करा लिया, और बैंक को यह कहा कि ये जो दस लाख का लोन है उसको तीन साल का कर दो, थर्टी सिक्स EMI बनती है। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट जो अगर हम कैलकुलेट करें तो आज जो car loan है उसका 8.75% से लेके 9% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट है। ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका क्रेडिट स्कोर क्या है। जिनका क्रेडिट स्कोर बहुत अच्छा होता है उन्हीं को मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर गाड़ी मिलती है। तो 8.75 परसेंट के हिसाब से अगर मैं EMI कैलकुलेट करूं, आप डाउनलोड कर लीजिएगा EMI car loan EMI calculator, तो वहां पर 10 लाख डालना, EMI में 36 डालना, रेट ऑफ इंटरेस्ट में 8.75 डालना, तो आपको EMI कैलकुलेट हो जाएगी। तो एक EMI कितनी आई, इकतीस हज़ार छः सौ चौरासी रुपये। अगर हम कैलकुलेशन देखें तो इकतीस हज़ार छः सौ चौरासी रुपये छत्तीस महीने में मैंने ग्यारह लाख चालीस हज़ार छः सौ चौबीस रुपये पे कर दिए। फाइन, इसका मतलब 10 लाख रुपए का मेरा लोन था, एक लाख चालीस हज़ार छः सौ चौबीस मैंने इंटरेस्ट पे कर दिया। ये बात तो सबको क्लियर है, लेकिन यहीं से शुरू होती है गेम चेंजिंग स्टोरी। और वो गेम चेंजिंग स्टोरी क्या है? वो ये है कि अगर एक लाख चालीस हज़ार छः सौ चौबीस मेरा इंटरेस्ट का अमाउंट है थर्टी सिक्स मंथ का, तो इफेक्टिव पर मंथ इंटरेस्ट जो मैं पे कर रहा हूँ तीन हज़ार नौ सौ छः रुपये ऑन ऑन एवरेज मैं इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ हर महीने। फाइन, अब इसका अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट करें कि भाई 10 लाख रुपए का लोन मैं एक्स परसेंट पर लूं जिसका इंटरेस्ट तीन हज़ार नौ सौ छः रुपये आए, तो वो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? वो रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा three zero point three nine percent, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा। तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया कि भाई ये कैलकुलेशन जो है कि इतना इंटरेस्ट अगर मैं पे कर रहा हूं तो वो 10 लाख का लोन मुझे zero point three nine percent rate of interest पे मिल रहा है। अब आगे बात करते हैं, इसका मतलब एक लाख चालीस हजार छह सौ चौबीस रुपये divide by thirty six equal to तीन हजार नौ सौ छह रुपये, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया zero point three nine percent. Fine, अगर आप व्यापारी हैं ना, अगर आप वर्किंग क्लास में भी हैं, आप जॉब भी करते हैं, तो भी अपने अड़ोस पड़ोस में ना व्यवहारिक इंटरेस्ट पूछना कि कोई व्यक्ति अगर किसी व्यक्ति से पैसा उधार लेता है, वो भी सिक्योर्ड, गोल्ड रखकर, प्रॉपर्टी के पेपर रख के या किसी की गारंटी दिलाकर, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है जनरली? डेढ़ दो परसेंट का ब्याज, वो भी जब जब विश्वसनीय व्यक्ति उधार मांगता है तो। लेकिन वही व्यक्ति अगर उसकी क्रेडिबिलिटी थोड़ी सी कमजोर है तो तीन परसेंट भी होता है, चार भी होता है, पांच भी होता है। कुछ लोग तो दस दस परसेंट पर लोन ले लेते हैं पर मंथ, बता रहा हूं मैं आपको। तो यहां पर हम अगर जनरल ट्रेडिशनल मेथड की बात करें तो ट्रेडिशनल रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है वो डेढ़ से दो परसेंट होता है। तो मान लेते हैं कि दस लाख रुपए, सोलह लाख पिचासी हजार रुपए आपके पास थे, आपने दस लाख रुपए इंटरेस्ट पर दे दिए किसी व्यक्ति को, और दस लाख रुपए का जो इंटरेस्ट आता है डेढ़ परसेंट से पंद्रह हजार और दो परसेंट से बीस हजार, पंद्रह से बीस हजार रुपए पर मंथ आपके पास केवल ब्याज आता है वो दस लाख का जो आपके पास थे, आपने गाड़ी में ना देकर अपने पास रखकर गाड़ी को लोन करा लिया, और उस लोन का पैसा जो आप है वो EMI में आप भर रहे हैं, प्लस आपका जो पैसा था वो आपने खुद ब्याज पर किसी और को दे दिया। ऐसे समझ लीजिए कि मेरा खुद का एक मकान है, मुझे वहां रहना अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं किसी दूसरे मकान में जाके रह रहा हूं और किसी दूसरे किराएदार को अपने मकान में रख रहा हूं, तो ऐसे तो तब भी आपकी रही ना, है ना। तो क्या हुआ, इसका मतलब पंद्रह हजार से लेकर बीस हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से तीन साल में पांच लाख चालीस हजार से लेकर सात लाख बीस हजार रुपए का इंटरेस्ट आपको आता है। अगर वो पैसा आप गाड़ी को फाइनेंस करा के वो पैसा अपने पास रख के किसी को ब्याज पर उधार देते हैं, वो भी सिक्योर्ड, अनसिक्योर्ड का तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत हाई होता है और रिस्क भी बहुत हाई होता है। आजकल कार कंपनी भी तो सिक्योर्ड लोन देती है कि गाड़ी है, उन्होंने सारे पेपर साइन कराए हुए हैं, आप EMI नहीं भरेंगे तो गाड़ी उठा के ले जाएंगे। तो ठीक उस तरह से आपको जो ब्याज मिलने वाला है वो पाँच लाख चालीस हज़ार से सात लाख बीस हज़ार मिलने वाला है। इसका मतलब इसमें से यदि मैं जो इंटरेस्ट आपने बैंक को पे किया है car loan पर वो घटा दूं, तब भी आपका प्रॉफिट तीन लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ छिहत्तर से लेकर पाँच लाख उनासी हज़ार तीन सौ छिहत्तर रुपये आता है। तो समझदारी किसमें है? समझदारी इस बात में है कि यदि आपके पास पूरे पैसे हैं भी, तब भी आप गाड़ी को फाइनेंस कराएं और उस पैसे को किसी डिफरेंट तरीके से ऐसी जगह लगाएं जहां पैसे से पैसा कमाएं, तो आपको जो इंटरेस्ट आपने पे किया उससे भी अच्छा प्रॉफिट आपको होने वाला है। अब कुछ लोग सोचेंगे कि यार ये ट्रेडिशनल तरीका है, मैं कैसे किसी को उधार दे दूं, मिलेगा नहीं मिलेगा, सिक्योरिटी है नहीं है, बहुत सारी बातें हैं, ट्रेडिशनल बातें हैं। तो चलो इस बात को भी हम छोड़ देते हैं। अगला एक सिनेरियो ले लेते हैं। मान लीजिए आपने किसी को उधार ना देकर आपने सोचा यार एफडी करा दूंगा ना तो बैंक के पास मेरा पैसा सेफ रहेगा। तो मान लेते हैं कि वो पैसा आपने एफडी पर कराया, तो एफडी पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वो 7.25% मिलता है। आप रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेटर से निकालेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि भाई कहीं भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो कितना प्रॉफिट आपको मिलता है। 7.25% आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। 10 लाख रुपए प्रिंसिपल तीन साल के लिए, तो आपके जो पैसे हैं उसमें इंटरेस्ट आता है दो लाख चालीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये, मतलब बारह लाख चालीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये आपके हो जाते हैं। इतना अगर आपने इंटरेस्ट पे भी कर दिया और EMI भी पे कर दी, तब भी आपको लाख रुपए के आसपास प्रॉफिट हो जाता है। अगर आप बैंक से लोन लेकर गाड़ी लेते हैं और आपके पास जो पैसे थे उसकी एफडी कर देते हैं, तब भी आपको एक लाख का प्रॉफिट होता है। अगर आपके घर में कोई सीनियर सिटीजन है, कई बार होता है ना कि फैमिली में दादी हैं, दादा हैं, नाना हैं, नानी हैं और भी सीनियर सिटीजन फैमिली में होते हैं, तो उनको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वो 8.25% मिलता है एफडी पर। तो इसका मतलब 10 लाख रुपए तीन साल के लिए दो लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ निन्यानवे इंटरेस्ट मिला, टोटल बारह सतहत्तर पाँच सौ निन्यानवे। और उन्होंने जो इंटरेस्ट पे, इंटरेस्ट प्लस लोन अमाउंट जो पे किया था वो ग्यारह लाख चालीस हज़ार छः सौ चौबीस रुपये। नेट प्रॉफिट उनको होता है एक लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ पिचहत्तर रुपये का। फ्रेंड्स, ये दूसरा सिनेरियो जहां पर हम इस बात पर चर्चा कर रहे हैं, जब आपके पास पैसा है और आपने उस पैसे से गाड़ी ना खरीद कर, गाड़ी तो लोन से करा ली और वो पैसा कहीं और इन्वेस्ट कर दिया। अभी कुछ लोग बिजनेस कर रहे होते हैं, तो बिजनेस ओनर कभी भी अपने बिजनेस की वर्किंग कैपिटल को निकाल कर लाइबिलिटी बेस्ड चीजें नहीं खरीदता है। हाँ, अगर वो गाड़ी इस तरह की कि बिजनेस में यूज होगी और बिजनेस ग्रो होगा तो हो सकता है वो फुल पेमेंट करके गाड़ी खरीद ले। लेकिन कई बार ये भी देखा है कि पैसा होने के बावजूद भी, वर्किंग कैपिटल होने के बावजूद भी, एक्स्ट्रा स्पेयर फंड होने के बावजूद भी वो गाड़ी फाइनेंस कराता है। क्यों? क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है ना, इसका बेनिफिट वो अपनी बुक्स में ले लेता है, तो जो इंटरेस्ट दिया उस पर टैक्स नहीं देना पड़ता, और गाड़ी का डेप्रिसिएशन तो आपको दोनों केसेस में मिलने वाला है, उसकी बात नहीं करते हैं। फाइन। तो बात क्या रही कि अगर आपके पास पैसा है तो आप उस पैसे को ट्रेडिशनल तरीके से इन्वेस्ट करके भी पैसा कमा सकते हैं, एफडी करके भी पैसा कमा सकते हैं, और यदि वो पैसा आप अपने बिजनेस में लगा रहे हैं ना, तो हर बिजनेस का जर्नल प्रॉफिट भी देखूँ ना तो ज्यादातर बिजनेस में दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट तक का मार्जिन होता है। सोचो आपको चालीस पैसे के ब्याज पर पैसा मिल रहा है और उस पैसे को आप ऐसे व्यापार में लगा सकते हैं जहां पर आपको दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट और सौ परसेंट मार्जिन वाले बिजनेस भी होते हैं। तो वो लोग तो कभी भी अपना पैसा ऐसी चीजों पर इन्वेस्ट नहीं करते जो चीज उन्हें सस्ते ब्याज दर पर मिल सकती है। तो ट्रेडिशनल बात मैंने आपको बता दी कैसे बेनिफिट आपको मिलता है, एफडी की बात भी बता दी, बिजनेस की बात भी बता दी कि उस पैसे को बिजनेस में इन्वेस्ट करके आप और अच्छा पैसा कमा सकते हैं। लेकिन हर व्यक्ति तो बिजनेस नहीं कर रहा। जो सर्विस क्लास आदमी है, जॉब कर रहा है, रिटायरमेंट पर है, या अभी स्कूल गोइंग स्टूडेंट है, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है, वो सोचेगा कि भाई मैं कैसे पैसा इस्तेमाल करूं, अपना नहीं चाहे अपने पिताजी का ही सही, उस पैसे का मैं इस्तेमाल कैसे कर सकता हूं। तो जो स्मार्ट लोग होते हैं ना, वो स्मार्टली मनी के साथ गेम खेलते हैं और इसीलिए उनका पैसा उनके लिए पैसा कमाता है। कहते हैं let your money work for you, अपने पैसे को अपने लिए काम पर लगाओ। अपने पैसे के लिए अगर काम करोगे तो पूरी जिंदगी काम करना पड़ेगा, और यदि आपका पैसा आपके लिए काम करेगा तो पूरी जिंदगी आपको पैसा आता रहेगा। तो पैसे से पैसा बनाना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, उस इन्वेस्टमेंट को इन्वेस्ट करते हैं शेयर मार्केट में, और शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं ना, तो जनरली ये कहा जाता है कि स्टॉक मार्केट में निवेश करना व्यावसायिक जोखिम के अधीन है, कृपया आप स्टॉक मार्केट में निवेश करते समय दस्तावेज को ध्यानपूर्वक पढ़ें। यस और नो? तो स्टॉक मार्केट में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो जनरली देखा जाता है कि लॉन्ग टर्म में, मैं कोई ये क्विक ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा, मैं स्विंग ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा, मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं। आप कंपनी के फंडामेंटल देखकर, कंपनी के बारे में जानकर, उसके शेयर की वैल्यू को समझकर, रिसर्च एंड एनालिसिस करके जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो लॉन्ग पीरियड में, लंबे टेन्योर में आपको 18 से 20 परसेंट का मार्जिन मिल जाता है। एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न जो आता है ना, 15 से 18, 20, मेरे पास तो ऐसे ऐसे शेयर्स हैं जिसमें मेरे को 200% का प्रॉफिट भी हुआ है। लेकिन यहां मैं कोई स्टॉक के बारे में बात करने नहीं आया, मैं बात कर रहा हूं कि जर्नल रेट ऑफ रिटर्न जो आता है 18 से 20 परसेंट है। 10 लाख रुपए के आपने ऐसी कंपनी के शेयर खरीदे जिसकी भविष्य में ग्रोथ की संभावना है, और अगर नहीं भी है तो ओवर द लॉन्ग पीरियड वो वैसे भी बढ़ी जाना है आपका।
तो 10 लाख के शेयर अगर आपने खरीदे और तीन साल का जो रिटर्न आप कैलकुलेट करेंगे ना, और ध्यान रखिएगा शेयर मार्केट में कंपाउंड इंटरेस्ट चलता है। क्या? क्या आपने पैसा निवेश किया, उस पर जो पैसा कमाया उसको भी निवेश किया, उस पर फिर पैसा कमाया, तो उन सारे पैसे को लगातार निवेश करते चले गए, तो लगभग 18% रेट ऑफ रिटर्न से भी छह लाख तिरतालीस हजार बत्तीस रुपए आपके पास आते हैं। तो टोटल अमाउंट कितना हुआ? सोलह लाख तिरतालीस हजार बत्तीस। आपने इंटरेस्ट मिला के भी इतना पैसा पे नहीं किया था, बल्कि अपने 10 लाख रुपए अपने पास रखकर यूज करके शेयर मार्केट पे इन्वेस्ट करके आपने अच्छा प्रॉफिट भी कमाया। और दूसरी बात, यहां प्रॉफिट 2 3 4 5 लाख का नहीं है, निन्यानवे हजार से लेके 5 लाख का प्रॉफिट नहीं है, यहां प्रॉफिट पूरा ही 16 लाख का आप समझ लें। पता है क्यों? आप कहोगे 16 लाख का कैसे होगा सर, 10 लाख का लोन भी तो भरा है। वो लोन तो आपने धीरे धीरे किश्तों में भरा है, आपको पता भी नहीं चला। एक समय ऐसा आया जब आपका लोन सारा उतर गया और आपने देखा मेरी तो पूरी कैपिटल यहां पर खड़ी हुई है। तो समझदार लोग अपनी कैपिटल को बचाते हैं और जो लोग समझदार नहीं है वो अपनी कैपिटल को गंवाते हैं। वॉरेन बफे ने भी इसके ऊपर एक बहुत अच्छी स्टेटमेंट दी थी, उसको आप मेरे शेयर मार्केट वाले वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों कुछ लोग अब यहां पर सोचेंगे ये तो बात रही उन लोगों की जिनके पास पैसा होने के बावजूद भी इन्होंने गाड़ी फाइनेंस करा ली, पर उनका क्या सर जिन्होंने जैसे तैसे करके डाउन पेमेंट इकट्ठा की है और सोच रहे हैं गाड़ी फाइनेंस कराएंगे, लाइफ को एंजॉय करेंगे, जिंदगी मिलेगी ना दोबारा मूवी उन्होंने देख ली है और वो कह रहे हैं कि ठीक है EMI भरते रहेंगे। तो पहला प्रश्न अपने आप से ये पूछो कि आपकी इनकम कितनी है। दूसरा प्रश्न अपने आप से ये पूछो कि उस गाड़ी की EMI कितनी है। तीसरा प्रश्न आपसे अपने आप से ये पूछो कि EMI के अलावा गाड़ी की repair, maintenance, wear and tear, diesel petrol और सर्विस मिला के कितना खर्चा आपके ऊपर आने वाला है। इंश्योरेंस का पैसा कितना जाने वाला है हर साल। साल में एक बार इंश्योरेंस गया साठ हजार रुपए, एवरेज इफेक्टिव कैलकुलेट करोगे तो पांच हजार रुपए पर मंथ का इंश्योरेंस हो गया। अभी तो वेयर एंड टीयर की बात ही नहीं हो रही है। तो ये सारा कैलकुलेट करने के बाद आप ये हिसाब लगाएं कि वो आपकी इनकम का कितना परसेंट है। दोस्तों आप अपने लाइफस्टाइल को डेवलप करना चाहते हैं, आप अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं, आप उनकी चाहत में आगे बढ़ने के लिए सारी मेहनत करने के लिए तैयार हैं। उसके बावजूद भी आपको ये समझना है कि उन सपनों को पूरा करने का सही रास्ता क्या है। हो सकता है कि अभी वो समय ना हो जब आपको नई कार खरीदनी हो। तो जब मेरे जीवन में ऐसा समय था तब भी मैंने इसका रियल लाइफ एक्सपीरियंस किया और एक वीडियो बनाया था कि नई कार खरीदें या पुरानी। दूसरा सिनेरियो ये भी है कि आपको गाड़ी खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए। मैं नई और पुरानी की तो बात ही नहीं कर रहा कि गाड़ी खरीदे भी या ना खरीदें, और ना खरीद के कैब का इस्तेमाल करके कैसे हम लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। ये वीडियो भी आप जरूर देखें। और कैसे एक सेकेंड हैंड मारुति 800 कार से ऑडी तक का सफर मैंने तय किया और बीच में लार्ज नंबर ऑफ कार्स आती चली गई। और मुझे लगा आज जब मेरे बेटे ने यह प्रश्न किया कि डैडी हमारे पास पैसे हैं तो हम वन टाइम पेमेंट देकर गाड़ी क्यों नहीं खरीदते, तो मैंने जब उसको कैलकुलेशन समझाई और उससे पूछा कि बता बेटा अब क्या करना चाहिए, कि डैडी डाउन पेमेंट देंगे, गाड़ी खरीदेंगे, EMI पे करेंगे और ये पैसा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे और इसी से मैं एक छोटा स्टार्टअप भी शुरू करूंगा।
आज मैं चाहूँ तो अपने बेटे को अपनी कंपनी का डायरेक्टर अपॉइंट कर सकता हूँ, लेकिन मैंने कहा कि अगर बिजनेस में कुछ करके दिखाना है ना तो एक छोटा स्टार्टअप शुरू कर, मैं सपोर्ट करूंगा, मैं गाइड करूंगा, मैं मेंटोरशिप दूंगा तुझे। और धीरे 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 वो इसी 10 लाख रुपए की कैपिटल से यदि ईश्वर का आशीर्वाद रहा और सही तरीके से मेहनत करता रहा, स्टेप्स को फॉलो करता रहा, तो वो करोड़ों की कंपनी बना के खड़ी कर देगा। ऐसा आप भी कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपके साथ वो कंटेंट शेयर करता हूं जिसका रियल लाइफ में मैं इंप्लीमेंटेशन करता हूं। मैं अपने जीवन में किसी भी ऐसे विषय पर कोई वीडियो नहीं बनाता जिसका रियल लाइफ प्रैक्टिकल मैंने ना किया हो। कोई भी सवाल आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिखें। बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। और यदि आपके घर, परिवार, रिश्तेदार और फ्रेंड्स में कोई भी गाड़ी खरीदने का मन बना रहा है तो ये वीडियो उनके साथ जरूर शेयर करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।